नमस्ते दोस्तों, Honey Ki Rasoi Se आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही प्यारे से दिखने वाले केक डेकोरेशन की आइडिया लेकर आई हूँ। बिना नोज़ल का इस्तेमाल किए बहुत ही आसानी से इस केक को बनाएंगे और बहुत ही ब्यूटीफुल सी ये ट्रिक है। तो वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए इसी तरह की आगे और भी वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये केक मैं आधा किलो के मेज़रमेंट में बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने एक छः इंच का चॉकलेट केक लिया है। इस केक को सबसे पहले हम तीन लेयर्स में कट कर लेंगे। चॉकलेट स्पॉन्ज की रेसिपी मैं आपसे काफ़ी बार शेयर कर चुकी हूँ, वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल है तो वो आप देख सकते हैं। अब इसे मैं सिंपल जो पानी है उसी से ही मैं सोक कर रही हूँ। आप चाहें तो इसके जगह मीठा पानी भी ले सकते हैं। एक लेयर हम इस पर व्हिप्ड क्रीम की डाल देंगे। कम या ज़्यादा क्रीम आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। इसे अच्छे से केक की लेयर पर डाल देंगे। अब ब्लूबेरी फ्लेवर बना रहे हैं तो मैंने यहाँ पे ब्लूबेरी क्रश का इस्तेमाल किया है जो इजीली मार्केट में अवेलेबल है। अच्छे से इसे भी क्रीम के साथ मिक्स करते हुए इसकी एक लेयर बना लेंगे। ऊपर से मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी चोको चिप्स। ब्लूबेरी के साथ चॉकलेट का बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है। साथ ही थोड़ी सी मेरे पास ड्राई ब्लू, ब्लूबेरीज थी वो मैं ले रही हूँ। अगर आपके पास हो तो आप डालें, नहीं तो अवॉइड कर सकते हैं, या फिर फ्रेश ब्लूबेरीज का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। हल्का सा टैप करते हुए पूरी क्रीम में हमने इसको सेट कर लिया है। अब सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए केक की तीनों लेयर्स हम असेंबल कर लेंगे। इसके ऊपर भी वापस हमने क्रश डाल दिया है। साथ ही इसमें हम डाल देंगे चोको चिप्स। आप चाहें तो ग्रेटेड चॉकलेट भी इसमें डाल सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी लगती हैं। केक की फाइनल लेयर रखने के बाद उसे पानी से सोक किया और बस अब इस पर डायरेक्ट हम क्रीम लगा देंगे। क्रीम की एक पतली सी लेयर लगा रही हूँ ताकि जो केक है उसको मैं क्रम कोट कर लूँ। क्रम कोट करने से हमारे केक अच्छे से जो क्रम्स हैं वो सेट हो जाते हैं और हमारा जो फिनिशिंग है केक का वो अच्छा आता है। इसे करीबन पंद्रह मिनट हम फ्रिज में रख देंगे। पंद्रह मिनट बाद जो हमारा क्रम कोट है वो आराम से सेट हो जाता है। उसके ऊपर आप अपना जो क्रीम का फ्रेश लेयर लगा दें। तो सेम उसी पाइपिंग बैग में मैंने फ्रेश क्रीम ले ली है। इस क्रीम की पतली या मोटी जैसी भी लेयर आप चाहते हैं आप लगा सकते हैं, लेकिन हम जब घर में केक बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा क्रीम हम प्रेफर नहीं करते हैं। तो इस तरीके से पाइपिंग बैग की हेल्प से मैंने एकदम पतली सी लेयर क्रीम की इस पर लगाई है। और इस तरीके से जब आप पाइपिंग बैग से आइसिंग करते हैं ना तो आपकी केक की जो फिनिश है बहुत अच्छी आती है और बिगनर्स के लिए तो ये बहुत ही आसान है। अब पैलेट नाइफ़ की हेल्प से और स्क्रेपर की हेल्प से मैंने इसको देखिए इस तरीके से फिनिश कर लिया है। वैसे बहुत ज़्यादा फिनिशिंग नहीं भी होगी तो भी चलेगा, क्योंकि जो पैटर्न हम बना रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं है। केक बोर्ड को हमने क्लीन कर लिया है।
अब यहाँ पर एक सिलिकॉन ब्रश की हेल्प से मैं इस तरीके से इस पर पैटर्न बना रही हूँ। तो नीचे से थोड़ा सा हिस्सा मैंने छोड़ दिया है, केक के तीन चौथाई हिस्से में मैंने इस तरीके का पैटर्न बनाया है। आप चाहें तो केक की टॉप में भी सेम डिज़ाइन बना सकते हैं। यहाँ मैंने एक पाइपिंग बैग में ग्रे कलर की क्रीम ले ली है। वाइट व्हिपिंग क्रीम में ब्लैक कलर मिलाएंगे तो इस तरीके का ग्रे कलर बन करके रेडी हो जाएगा। यहाँ पर वीडियो थोड़ा सा स्किप हो गया है, थोड़ा मिस हो गया है। तो मैंने क्या किया है, जो पाइपिंग बैग है उसमें आगे से छोटा सा कट लगा के इस तरह से क्रीम फैलाई है। लेकिन क्रीम जो है ना, मैंने सबसे ऊपर वाली जो लेयर है उसे जिगजैग रखा है, मतलब कहीं से ऊपर रखा है कहीं से नीचे रखा है। देखिए इस तरीके से ये मैंने क्रीम इस पर लगाई है। ये हमने इसलिए किया है क्योंकि हमें इस पर फॉल्ट लाइन पैटर्न बनाना है। तो अब एक स्क्रेपर या फिर आप जो पैलेट नाइफ है उसकी हेल्प से हल्के हल्के हाथ से इसको प्रेस करते जाएं और ये देखिए इस तरीके से इस पर फिनिश आ जाएगी और आपका जो फॉल्ट लाइन जो पैटर्न है या डिज़ाइन है वो बन करके रेडी हो जाएगा। ये देखिए कितना बढ़िया से ये पैटर्न बन करके रेडी हुआ है। यहाँ मैंने गोल्डन ड्रिप लिया है, ये इजीली मार्केट में मिल जाता है, 180 का ये बॉटल आता है। और इसको गोल्डन, वैसे जो डेकोरेशन है फॉल्ट लाइन का, उसको बनाने के लिए गोल्डन लस्टर डस्ट यानी गोल्डन डस्ट और इवेपोरेक्स का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन काफ़ी जगह वो नहीं मिलता है या आप नहीं चाहते हैं डबल डबल खर्चा करना, तो सिंपल इस ड्रिप की हेल्प से भी आप ये डिज़ाइन बना सकते हैं। मैंने भी ट्राई किया, बहुत ही अच्छा बना, इवन बहुत ईजी था इसको बनाना। एक ब्रश की हेल्प से हल्का हल्का सा टैप टैप करते हुए मैं इसको थोड़ा सा स्मूथ कर लूँगी या थोड़ा सा फैला लूँगी। और बस देखिए हमारा कितना बढ़िया से ये फॉल्ट लाइन जो डेकोरेशन है वो बन करके रेडी हो गया। मैंने गोल्डन कलर रखा है, आप सिल्वर रख सकते हैं, ब्रॉन्ज में बहुत सारे कलर्स इसमें आते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया ये लग रहा है। अब इस पे जो सेम क्रीम थी ग्रे वाली, उसकी हेल्प से मैं इसके ऊपर इस तरीके की डिज़ाइन बना ले रही हूँ। आप चाहें तो नोज़ल का इस्तेमाल कर सकते हैं, स्टार नोज़ल से ये और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। लेकिन आज मेरा मूड था कि मैं विदाउट नोज़ल इसे बनाऊँ। तो वाइट और ग्रे का कॉम्बिनेशन देते हुए देखिए इस तरीके से मैंने डिज़ाइन दे दिया है। इसके ऊपर मैं थोड़े से गोल्डन पर्ल्स डाल रही हूँ, जिससे ये दिखने में और भी अच्छा लगेगा। आप चाहें तो डेकोरेशन थोड़ी बहुत अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। एक इस तरीके का मेरे पास ब्लैक कलर का पोल्का डॉट वाला रिबन था, वो मैं लगा रही हूँ। इससे केक हमारा बहुत बढ़िया लगता है। वैसे अगर आपके पास हो तो आप इस्तेमाल करें, नहीं तो इसे आप स्किप कर सकते हैं। उसी रिबन से मैंने वो भी बना दिया है। वो देखिए कितना बढ़िया ये केक लग रहा है। लास्ट में मैंने ये एनिवर्सरी के लिए बनाया है, तो हैप्पी एनिवर्सरी का मैं टॉपर लगा रही हूँ और थोड़ा सा मैं सिल्वर स्प्रे कर रही हूँ, जिससे हमारा केक बहुत ही शाइन करेगा। आप कभी भी कोई इवनिंग पार्टी के लिए केक बनाएं तो इस तरीके से उस पर स्प्रे कर दें, आपका केक बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। तो लीजिए ये तैयार हो गया हमारा बहुत ही प्यारा सा दिखने वाला केक। देखा ना, बिना किसी नोज़ल का इस्तेमाल किए कितनी आसानी से हमने इसको डेकोरेट किया है और कितना बढ़िया ये लग रहा है। तो I hope ये केक आपको पसंद आया होगा। आपको ये केक का डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। जल्दी ही मिलती हूँ एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ।